Hello friends, welcome back to your own youtube channel facts with zaif. आज हम बात करेंगे कि क्या difference होता है red mercury में और silver mercury में। वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट करूंगा, वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को subscribe कर देना। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं silver mercury के बारे में। ये आपको मिल जाएगी रेडियोज़ में 1985 तक के, और ये आसानी से मिल जाती है as compare to red mercury, तो इसकी इतनी कीमत भी नहीं होती है। और हाँ, आप जो ये देख रहे हैं ये silver mercury नहीं है, और ये बात मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि काफ़ी लोग इसी को silver mercury समझ रहे हैं, क्योंकि silver mercury में भी red mercury की तरह लिक्विड होता है, बट वो कलर में silver कलर का होता है। जैसा कि मैं स्क्रीनशॉट लगा रहा हूँ, आप स्क्रीनशॉट में देख सकते हैं। इसकी एग्जैक्ट कीमत तो मैं नहीं बता सकता, बट कुछ तथ्यों को जानकर ये पता लगा है कि ये पाँच से आठ हज़ार तक बिक सकती है, क्योंकि कुछ कारणों की वजह से ये ओल्ड इंस्ट्रूमेंट में अभी भी यूज़ की जाती है, मगर आज के जो मॉडर्न चीज़ हैं ये उनमें इस्तेमाल बिल्कुल नहीं होती है। सो फ्रेंड्स, ये तो बात रही silver mercury की। अब बात करते हैं red mercury के बारे में। सो फ्रेंड्स, ये किन किन चीज़ों में मिल रही है और लोग इसको क्यों ख़रीद रहे हैं और ये किन किन चीज़ों में इस्तेमाल होती है, इन सभी टॉपिक्स पर मैंने वीडियो बनाई है। आप चाहें तो आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं। वैसे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे दूंगा। जब आप ये वीडियो देखेंगे कि लोग क्यों ख़रीद रहे हैं, उस वीडियो में मैं ये आपको पता लग जाएगा कि ये इतनी महंगी क्यों होती है। उसमें मैंने डिटेल में समझाया है। सो red mercury क्या है ये जान लीजिए कि ना रेड लिक्विड मरकरी की कीमत है, और जो लोग कहते हैं आपका टीवी या रेडियो इतने में ख़रीद लेंगे उतने में ख़रीद लेंगे, ना ही उसकी कीमत है। बस कीमत है तो उसमें पाए जाने वाले लिक्विड की, क्योंकि लोगों का मानना है, एटलीस्ट गूगल का भी मानना है कि ये अननेसेसरी वेपन्स की क्रिएशन में यूज़ होती है, इसीलिए इस पर ब्लैक मार्केट हो रही है और कीमत कहाँ से कहाँ पहुँच रही है वो तो आप जानते ही हैं, क्योंकि इसमें जो केमिकल यूज़ हो रहा है वो काफ़ी रेयर माना जाता है, इसलिए इसकी कीमत काफ़ी ज़्यादा हो, होती है। और हाँ, आपको एक इम्पोर्टेंट बात बता दूं जो अक्सर लोग गलती कर बैठते हैं, वो ये कि अगर आपको ये मिलती है तो इसको खुद अपने हाथ से ना तोड़ें और ना ही इस पर बार बार लैब टेस्ट कराएं। एक वे एक जेन्युइन एक्सपीरियंस से टेस्ट करा लें, क्योंकि बार बार टेस्ट कराने से हो सकता है जो आपकी एक्टिव red mercury है वो इनएक्टिव हो जाए, क्योंकि ये सिर्फ चार या पाँच टेस्ट ही बियर कर पाती है। सो इस पर बार बार टेस्ट कराने की कोशिश ना करें, ये इनएक्टिव हो सकती है और या फिर ख़राब हो सकती है, फिर इसकी कोई कीमत नहीं रह जाएगी। और अगर आपको इनएक्टिव मरकरी की कीमत मिलती भी है तो फिर वो बहुत कम मिलती है, आपकी एक्सपेक्टेशन से बहुत कम। सो फ्रेंड्स, ये बात रही रेड लिक्विड मरकरी की, और बाकी टॉपिक्स पर मैंने वीडियो बनाई है, आप जाकर चेक कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को subscribe करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए स्टे ट्यून। Thank you.